राधे राधे दोस्तों, क्या आपने ये वाली मठरी बनाई है? अगर नहीं बनाई है तो चलिए इसे बनाना बताते हैं और बताते हैं इसे हमने किन किन चीज़ों से बनाए हैं। तो दोस्तों, ये मठरी बनाने के लिए हमने यहाँ पर आलू और प्याज और लहसुन का इस्तेमाल किए हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये मठरी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही ज़्यादा tasty है। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमने चार आलू लिए हैं, जो कच्चे आलू हैं, एक लहसुन की गांठ, दो से तीन हरी मिर्च और एक प्याज। सभी को मिक्सर जार में डालेंगे और इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। यहाँ पे हमने पेस्ट को बना लिए हैं। इसे एक बड़े बर्तन लेंगे और सारे पेस्ट को उस बर्तन में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे गेहूँ के आटे में बना रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसे मैदे में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी अभी आटा डाले हैं। उसके बाद से मसाले में जाएगा साबुत जीरा, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच जाएगा कलौंजी, चार चम्मच डालेंगे ये सफ़ेद तिल, इससे क्रंच बहुत अच्छा आएगा। एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर। इस मठरी को चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर, आधी चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर, स्वाद के अनुसार डालेंगे इसमें नमक। तो यहाँ पर हमने एक चम्मच नमक ऐड किए हैं। उसके बाद से इसमें डालेंगे हम दो बड़ा चम्मच रिफाइन ऑयल। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और आटा गूँथेंगे। तो हमने अपने आलू के पेस्ट से ही आटे को गूँथेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कटोरी आटे ऐड किए थे, लेकिन हमें और भी आटे की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर आधा कटोरा और आटा डालेंगे और इसका रोटी के आटे से इसका इससे सख्त आटा लगाएँगे। तो देखिए यहाँ पर रोटी के आटे से ज़्यादा सख्त आटा लगाए हैं। अब इसे आटे को लगा के लमसम पंद्रह मिनट तक ढक के रख देंगे। यहाँ पे हमारा आटा बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। इसे थोड़ा सा और मसल लेंगे दो मिनट। अब इस आटे को पांच भाग में डिवाइड कर दिए हैं। आप देख सकते हैं बड़ी बड़ी लोइयाँ तोड़ लिए हैं। अब एक लेंगे चकला। एक लोई को सूखे आटे में डिप करेंगे और चकले पे अच्छे से बेल लेंगे। जितना रोटी हम पतला बेलते हैं उतना ही पतला अपने लोई को बेल लेंगे। तो देखिए हमने बेल लिए हैं। आप देख सकते हैं जितना रोटी पतला बेलते हैं उतना ही पतला बेलेंगे और इस तरह से इसमें होल कर देंगे। अगर आपके पास फोग हो तो उससे होल कर लीजिए, बहुत ही जल्दी से हो जाता है। तो यहाँ पर हमने इस तरह से सारे ही रोटियों में होल कर लेंगे। देखिए उसके बाद से हम एक लेंगे गिलास या आप कटोरी लीजिए। यहाँ पर हमने गिलास का इस्तेमाल कर रहे हैं और इस तरह से छोटी-छोटी इसकी पूड़ियाँ कट कर लेंगे।
बहुत ही आसान है इस मठरी को बनाना। आप इसे 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं और ये टेस्टी बहुत लगता है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके किनार हटा देंगे और दूसरे लोई में इसे लगा के बेल लेंगे। तो इसी तरह से सारी अपने पूड़ियों को तैयार कर लेते हैं। बारी आई है हमारी मठरी को तलने की। तो यहाँ पर हमने तेल को मीडियम फ्लेम पे गरम कर लिए हैं। इसमें जितना एडजस्ट होगी उतना अपनी पूड़ियों को डाल लेंगे और इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। यहाँ पे हम गैस के फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे क्योंकि हमें इसे एकदम से कुरकुरी बनानी है। तो इसी तरह से अलटते पलटते इसे हम ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तीन से चार मिनट में हमारी बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो जाएगा, एक अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाएगा। तो देख सकते हैं इसे फ्राई करते हुए करीब तीन मिनट हुआ है और बहुत ही अच्छे से ये कुरकुरी हो गई है, अच्छा सा कलर आ गया है। इसे निकाल लेंगे, गैस को करेंगे बंद और दो मिनट तेल हमारा ठंडा होगा, उसके बाद से दूसरा बैच तलेंगे क्योंकि हमारी तेल बहुत ज़्यादा गर्म है। तो देखिए दोस्तों, दूसरा बैच भी हमारा तैयार हो गया है, इसे भी निकाल लेंगे। इसी तरह से अपने सारे मठरी को तल के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए दोस्तों, हमारा बहुत ही टेस्टी सा और हेल्दी सा आसान सा रेसिपी बन के हो गया तैयार। तो दोस्तों, आप कब बना रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक लिए ओके।